हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तो अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जुड़ जाएए मेरे यूट्यूब फैमिली से दोस्तो अगर आप 2020 के अंदर एक branded और एक शानदार AC खरीदने के त्यारी कर रहे हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है और इस वीडियो को आप पूरा end तक देखें so that कि आपको हर एक बात अच्छे से समझ में आए दोस्तो शाओमी कंपनी ने आपको गर्मी से बचाने का इंतिजाम कर लिया है और उन्होंने लॉंच कर दिया है एक शानदार AC आपकी जानकारी के लिए बता दू कि इस AC को जेंटल ब्रीज एर कंडिशनर के नाम से लॉंच किया गया है और कंपनी काफी समय से इसको प्रमोट कर रही थी और फाइनली इसे अब लॉंच कर दिया गया है और इस वीडियो में हम बात करेंगे इस AC के प्राइज और काफी शानदार पीचर्स के बारे में तो दोस्तो बने रही है एंड तक क्योंकि यहां पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि जेंटल ब्रीज एर कंडिशनर में जायो AI वोईस असिस्टेंट होता है जिसकी मदद से आप दूसरे स्मार्ट होम प्रडक्ट्स के जरिये इंटर लिंग कर सकते हैं बहुत आसानी से और आप इसे आसानी से वोईस कंटोल के जरिये ओन या फिर आफ कर सकते हैं दूस्तो इस AC को कंटोल करने के लिए आपको डाउनलोड करनी होगी MI एप्लिकेशन और आप अपनी आवाज के जरिये ही टेंप्रेचर को कम या जादा कर सकते हैं दूस्तो शाओमी कंपनी ने AC को एक टन की शुरुवारती कीमत में पेश किया है भारती रुपे में यह कीमत 26,000 रुपे के असपास होती है अगर मैं बात करूं इसके 1.5 टन वेरियंट की तो भारती रुपे में यह कीमत 29,000 रुपे के असपास होती है दोस्तो इस AC को खास बनाते हैं छोटे-छोटे micro holes मैं बात कर रहा हूँ इसके 1120 air outlet micro holes की जो 3-dimensional air supply करते हैं और हाँ दोस्तो अब चाहे आप कमरे के किसी भी कौने में बैटे हो आपको वैसी ही थंडक महसूस होगी जैसा कि आपको AC के नज़िक आने पर महसूस होता है क्योंकि इसमें लगे हुए हैं दो super large cross flow fence जो कि इस AC को बनाते हैं बहुती शांदार दोस्तो अगर मैं बात करूँ इस AC device की technology की तो ये आता है full DC frequency conversion technology के साथ जिससे मिलती है higher efficiency दोस्तो अगर मैं बात करूँ इसकी APF value की तो वो है काफी high लगभग 5.13 जो बनाती है इसको काफी energy efficient दोस्तो अगर आपको इस वीडियो में जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को subscribe करना ना भूले तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ Thank you so much for watching